बारिश देखी गई वहीं आज भी मौसम विभाग में बारिश को लेकर के अलड जारी किया है कई जिलों में भारी बारिश की संभावना बनी हुई है इसको लेकर के जादा जानकारी दे रही है हमारी सब्धाता नीलम गुर्वे राजानी भोपाल समेत मध्यप्रदेश में मांसून पूरी तरह से सक्री हो गया है जिसके कारण प्रदेश के दर्जन भर्से जादा जिलों में भारी से लेकर मध्यम बारिश का अलड जारी किया है भूपाल की बात करें तो भूपाल में शनिवार को भी जम कर बद्राबर से और आज भी घने काले बादल शेहर में दिखाई दे रहे है मौसम केंट का कहना है कि दुपैर होते होते भूपाल में अच्छी खासी बारिश दरज हो सकती है भुपाल के लावा मध्य प्रदेश के दूसरे जिलों के हम बात करें तो प्रदेश के इस तमाम इलाकों में भारी से लेकर हलकी बारिश जो है देखने को मिल रही है आज के लिए भी मौसम के इनकी तरफ से अलर्ट जारी किया गया है खास तोर पर बात करें तो सिवनी, जवलपर, शियोपुरकला, दमो, अशोक नगर और नरसिंगपुर में बिजली गिरने के साथ यसाथ भारी बारिश होने की संभावना जताए गई है वही विदीशा, गुना, शियोपुरी, बालगहाट में भी मध्यम बारिश हो सकती है मंडला, सागर, शिनवाडा, पांडुर, ना, छतरपुर, हरदार, आएसें, खजरा हो, बैतुल, सिहो, टीकम, गड, कटनी, बुराहनपुर में भी हलकी बारिश का अलड़ जारी किया गया है देखा जाये तो पूरे ही मध्य प्रदेश में जो है, इस वक्त अच्छी बारिश दर्ज हो रही है जो इंतजार मानसून आने के बाद भी लोगों को बारिश का करना पर रहा था, अब वो खत्म हो गया है और अच्छी खासी बारिश पूरे प्रदेश में ही देखने मिल रही है वीडियो जॉनलिस्ट अभाई के साथ, नीलं गुर्वे, डियूज स्टेट भोपाल इसार दूसी तरफ, 36 गड़ में भी बारिश का दौर जारी है